नमस्कार दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात कर रहे थे सामान्य ज्ञान, सामान्य विज्ञान के बारे में। तो इसमें हम लोग कुछ पार्ट कर करके बात की थी। तो अभी तक हम भौतिक विज्ञान भी देख चुके हैं, आपका रसायन विज्ञान पूरी तरह से ख़त्म कर चुके हैं। उसके बाद हम लोगों ने आपका जीव विज्ञान भी पूरी तरह से ख़त्म कर दिया, जंतु विज्ञान भी आपका पूरी तरह से ख़त्म कर चुका हूँ। सबसे एक महत्वपूर्ण टॉपिक इसमें था आपका प्राथमिक स्वास्थ्य एवं शरीर क्रिया विज्ञान। आपके जितने भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं लगभग लगभग इसी क्षेत्र से अधिक पूछे जाते हैं। उसके बाद आपका अगला टॉपिक था वनस्पति विज्ञान, इसे भी पूरा कंप्लीट कर चुके हैं। उसके बाद आपका कृषि एवं पशुपालन, इस पर भी हम लोग पूरी तरह से बात कर चुके थे। अब लास्ट टॉपिक इसमें बचता है आपका पारिस्थितिकी और पर्यावरण और प्रदूषण, यही इसका लास्ट टॉपिक है। उसके बाद आप देखेंगे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में, science and science and tech, science and technology. इसमें क्या क्या देखना है, पारिस्थितिकी, पारिस्थितिकी की शाखाएं, पारिस्थितिकी पिरामिड और पर्यावरण एवं प्रदूषण। इसमें यही कहूँगा कि किरण सामान्य ज्ञान बुक्स है, अगर मिल रही हो आपके आसपास तो इसे खरीद लें, क्योंकि इसे अगर मुझे लगता है कंप्लीट कर लेते हो तो SSC Bank Railway आप छोड़िए, काफ़ी हद तक आप स्टेट PCS प्रीलिम्स भी निकाल सकते हो। ठीक है, ये mppsc तो प्रीलिम्स आप पूरी तरह से निकाल सकते हैं। जो एमपी स्पेशल है उसे अगर पढ़ लें और इसे किरण सामान्य ज्ञान को, तो इसमें से क्वेश्चंस आपका बाहर नहीं जाएगा, क्योंकि वन डे एग्जाम की तरह आपने देखा है कई स्टेट PCS भी क्वेश्चंस पूछते हैं आपके। तो चलिए इसे देख लेते हैं हम लोग, लास्ट टॉपिक बच, बचा हुआ था आपका Ecology के अंतर्गत जीव समुदाय का उनके वातावरण के साथ पारस्परिक संबंध का अध्ययन करते हैं आप लोग Ecology में। ठीक है, पारिस्थितिकी पारिस्थितिकी में हैकेल एक ये वैज्ञानिक हैं, हैकेल के अनुसार Ecology विज्ञान की वह शाखा है जिसमें आप लोग जीवों एवं उनके वातावरण की पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं। Ecology शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम जो रेटर साहब थे इन्होंने किया था। Ecology शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? रेटर साहब ने। अगर हम लोग इसकी पारिस्थितिकी शाखाओं की बात करेंगे तो इसमें पहला है आपका ऑटो ऑटोक्लोलॉजी, इसे आप लोग सौ परा पारिस्थितिकी भी कहते हैं। किसी एक प्राणी या एक जाति के प्राणियों एवं पर्यावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं इसमें। फिर आपका समुदाय पारिस्थितिकी, किसी स्थान पर पाए जाने वाले समस्त जीव समूह वहाँ के पर्यावरण के पारस्परिक संबंध का इसमें अध्ययन करते हैं आप लोग।
अगर पा-, पारिस्थितिकी कारक का वर्गीकरण करें हम लोग तो इसे दो भागों में बांट सकते हैं। पहला आपका जैविक, दूसरा आपका अजैविक। अगर जैविक की बात करें हम लोग तो इसमें वातावरण विभिन्न प्रकार के जीवाणु रहते हैं। इसमें प्रत्येक जीव का एक दूसरे से संबंध होता है। यह संबंध, संबंध आपका निम्न प्रकार के हो सकते हैं। सहजीविता, इसमें दो जीवों का सम-, ऐसा संबंध जिसमें दोनों जीव को एक दूसरे से लाभ होता है। जैसे आप ले सकते हैं इसमें लाइकेन, कवक एवं शैवाल का संबंध। फिर आपका मृतोपजीविता, कुछ जीव सड़े गले पदार्थों पर आश्रित रहते हैं, जिसमें आप कवक को ले सकते हैं इसमें। फिर आपका परजीविता, एक जीव हमेशा दूसरे जीव पर आश्रित रहता है, एक जीव को लाभ होता है और दूसरे जीव को हानि होती है। इसमें आपके कवक ले सकते हैं, जीवाणु ले सकते हैं। क्या? कवक और जीवाणु। फिर आपका सहभोजिता, इस प्रकार के संबंध में एक जीव को लाभ होता है और दूसरे जीव को उसमें लाभ नहीं होता है इससे, और ना ही हानि होती है। अगर लाभ भी नहीं होता है तो हानि भी इससे नहीं होती। इसमें आप ले सकते हैं अधिपादप। फिर दूसरा प्रकार है इसमें अजैविक, इसमें प्रकाश। प्रकाश एक महत्वपूर्ण अजैविक कारक है। पौधे प्रकाश की उपस्थिति में ही प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं, जिसके फलस्वरूप वे पौधे अपना भोजन बनाते हैं। प्रकाश की अवधि के आधार पर पौधों को निम्न वर्गों में बांट सकते हैं। किस किस में? पहला है आपका दीर्घ प्रकाशीय, जो पौधे निर्णायक दीप्ति काल से अधिक अवधि पर पुष्प उत्पन्न करते हैं, दीर्घ प्रकाशीय पौधे कहलाते हैं, जैसे हेनवेन हो गया, पालक हो गया। फिर आपका अल्पकाशीय, जो पौधे निर्णायक दीप्ति काल से कम अवधि पर पुष्प उत्पन्न करते हैं, शॉर्ट डे प्लांट कहते हैं हम लोग, जैसे सोयाबीन, तंबाकू, जम्बियन, ये हो गए। प्रकाश उदासीन पौधे, प्रकाश उदासीन पौधे, इन पौधों में पुष्प उत्पन्न करने के लिए दीप्तकाल का प्रभाव नहीं पड़ता है, जैसे टमाटर, मिर्च, कपाल, कपास, सूर्यमुखी। ताप, टेम्परेचर, जीवों में होने वाली क्रियाओं पर ताप का प्रभाव भी पड़ता है। जब एक क्रियाओं के लिए औसतन 10 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस ताप की आवश्यकता होती है। ताप के आधार पर अगर हम लोग पौधों की बात करें तो इन्हें निम्न भागों में बांट सकते हैं। कौन-कौन से? महातापी, पौधे के विकास के लिए 25 डिग्री सेल्सियस से 40 डिग्री सेल्सियस तक की ताप होना चाहिए। इसमें कितना? 25 से 40 डिग्री सेल्सियस। इस प्रकार के पौधे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में आपको देखने को मिलेंगे। यह सदाबहार वन, मरुस्थलीय घास के मैदान, वर्षा वन पाए जाते हैं। फिर आपने देखा है मध्य तापी, वे पौधे विकास के लिए 10 से 25 डिग्री सेल्सियस तक का ताप होना चाहिए इनके लिए। इस प्रकार के पौधे शीतोष्ण या फिर कटि उपोष्ण कटिबंध में देखने को मिलेंगे। यहाँ पर्णपाती वन घास के मैदान पाए जाते हैं। फिर आपने देखा है तीसरा न्यून तापी। पौधों के विकास के लिए 5 डिग्री से 10 डिग्री सेल्सियस तक तापमान होना चाहिए। इस प्रकार के पौधे आपको टैगा प्रदेश में देखने को मिलेंगे। यहाँ शंकुधारी वन भी पाए जाते हैं। फिर आपका है एक अति न्यून तापी। पौधे के विकास के लिए 0 डिग्री सेल्सियस से 5 डिग्री सेल्सियस के बीच होना चाहिए ताप। इस प्रकार के पौधे आपके टुंडा प्रदेश में देखने को मिलेंगे। यहाँ आपका लाइकेन, मॉस, छोटी झाड़ियाँ आदि पाए जाते हैं। फिर आपका वायु विंड, इसका प्रभाव मुख्य रूप से भूमि अपरदन, परागकण, बीजों के विकिरण पर पड़ता है। वेग के अनुसार वायु को कई भागों में बांट सकते हैं। समीर, इसका वेग आपका 5 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। फिर झंझा, इसका वेग आपका 50 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। तूफान, इसका वेग एक सौ दस, एक सौ दस से 125 किलोमीटर प्रति घंटा होता है। हरिकेन या फिर हैरिकेन, इसका वेग 125 किलोमीटर से प्रति घंटे से अधिक होता है। फिर आता है एक वाटर यानी कि जल। पौधे के, पौधों के विकास के लिए जल भी अति आवश्यक है। केशिका जल, वर्षा से जल का कुछ भाग मिट्टी के कणों के बीच रिक्त स्थानों में रहता है, यही आपका केशिका जल होता है। इसे केशिका जल कहते हैं। पौधा इसी जल का अवशोषण करते हैं। गुरुत्वीय जल, वर्षा के बाद कुछ जल गुरुत्वाकर्षण के कारण मिट्टी के निचली सतह पर पहुंच जाता है, भूमि में जल स्तर तक चला जाता है। ऐसे जल को हम लोग गुरुत्वीय जल कहते हैं। क्या कहते हैं? गुरुत्वीय जल। पौधे इस जल का अवशोषण नहीं करते हैं, पौधे इस जल का उपयोग नहीं करते हैं। फिर आती है मिट्टी। पौधे के उचित विकास के लिए मिट्टी की आवश्यकता भी पड़ती है। मृदा की बनावट, चिकनी मिट्टी जीरो दशमलव जीरो जीरो दो मिलीमीटर से कम। गाद सिल्ट ये आपकी जीरो दशमलव जीरो जीरो दो मीटर से जीरो मिलीमीटर से जीरो दशमलव जीरो दो मिलीमीटर तक। बारीक बालू, इसमें आपकी जीरो दशमलव जीरो से जीरो दशमलव दो। मोटा बालू ये जीरो दशमलव दो से दो दशमलव जीरो मिलीमीटर। बारीक बजरी ये आपकी दो दशमलव से पाँच दशमलव जीरो तक। बजरी पाँच दशमलव जीरो से अधिक। किसी स्थान पर पाए जाने वाले किसी जीव समुदाय का वातावरण से संबंध, इस संबंध को हम लोग इकोसिस्टम कहते हैं। क्या कहते हैं? इकोसिस्टम। पारिस्थितिकी की विचारधारा सर्वप्रथम एजी ट्रांसले साहब ने 1935 में दी थी। किसने? एजी ट्रांसले साहब ने। कब? 1935 में।
पारिस्थितिकी तंत्र को दो घटकों में बांट सकते हैं। जैविक घटक, इसके अंतर्गत जीव जंतु आते हैं। जैविक घटक के अंतर्गत कौन आते हैं? जीव जंतु। जैविक घटक घटक आपके निम्नलिखित हैं। उत्पादक, हरे पौधे, क्लोरोफिल उपस्थित, जो सूर्य के प्रकाश में अपना भोजन बनाते हैं, उत्पादक कहलाते हैं। ए सी ओ टू और ओ टू के अनुपात को संतुलित भी करते हैं। जो आप सी ओ टू छोड़ते हैं ना, इसका उपयोग कर लेते हैं पौधे, उसके बाद ओ टू आपको वापस देते हैं, जिसका आप लोग उपयोग करते हैं। उपभोक्ता, ये जीव अपना भोजन नहीं बना पाते हैं, बल्कि ये उत्पादक पर आश्रित रहते हैं। किन पर? उत्पादक पर। उपभोक्ता को निम्न वर्गों में बांट सकते हैं आप लोग। प्राथमिक उपभोक्ता, ये शाकाहारी होते हैं। क्या होते हैं? सरक शाकाहारी होते हैं। ये सिर्फ पौधों पर ही आश्रित रहते हैं, जैसे खरगोश हो गया, हिरन हो गया। खरगोश और हिरन ये प्राथमिक उपभोक्ता में शामिल हैं। अगर हम द्वितीय उपभोक्ता की बात करें तो ये मांसाहारी होते हैं, जो प्राथमिक उपभोक्ता पर आश्रित रहते हैं, जैसे बिल्ली हो गया, भेड़िया हो गया। फिर आपके आते हैं अपघटक। इस श्रेणी में जीवाणु तथा कमक आते हैं। ये मृत पौधे और जंतुओं को अपघटित करते हैं। अपघटन के बाद पदार्थ वायुमंडल में एवं मिट्टी में मिल जाते हैं। अपघटन मृत पौधे एवं जंतुओं को अपघटित कर वातावरण को स्वच्छ रखते हैं। फिर आपका अजैविक कारक, इसके अंतर्गत प्रकाश, ताप, आर्द्रता, मिट्टी इत्यादि आते हैं। अजैविक घटक निम्न है, कौन कौन से? कार्बनिक पदार्थ जैसे मीथेन हो गया, सी एच फोर, कार्बोहाइड्रेट। अकार्बनिक पदार्थ, इसमें आपका जल हो गया, खनिज लवण हो गए। जलवायुवीय कारक, प्रकाश हो गया, ताप, मृदा, आर्द्रता। उत्पादक, प्राथमिक उत्पादक, उसके बाद द्वितीय उपभोक्ता और उसके बाद तृतीय उपभोक्ता। अपघटक, तृतीय उपभोक्ता में किसे शामिल किया जाता है? अपघटक को। अब चलते हैं हम लोग आगे। पारिस्थितिकी पिरामिड, इकोलॉजिकल पिरामिड। पारिस्थितिकी तंत्र के विभिन्न पोषण स्तरों में स्तरों में संचित ऊर्जा, जीवों की संख्या, खाद्य पदार्थों की मात्रा के पर आधार पर रचना बनाई जाती है, जिसे ही इसे ही हम लोग पारिस्थितिक पिरामिड कहते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं, जीव संख्या का पिरामिड, दूसरा आपका जैव भार, जीव भार का पिरामिड, और तीसरा होता है ऊर्जा का पिरामिड। आहार श्रृंखला, हरे पौधे उत्पादक को शाकाहारी जंतु खाते हैं। शाकाहारी जंतु को आप कौन खाता है? मांसाहारी जंतु के रूप में ग्रहण करते हैं, यानी कि खाते हैं। इस प्रकार एक पोषी स्तर से दूसरे पोषी स्तर पर ऊर्जा का स्थानांतरण होता है। प्रत्येक चरण में मात्र दस प्रतिशत ऊर्जा ही स्थानांतरित होती है। उसे दस प्रतिशत नियम या फिर लैंडमान का नियम कहते हैं। क्या कहते हैं? लैंडमान का नियम कहते हैं। जैसे यहाँ आप समझ सकते हैं, घास हो गया, इसके बाद हिरन, बाघ। देखिए घास आपको उत्पादक है, उसके बाद उपभोक्ता, प्राथमिक उपभोक्ता में आपकी हिरन आता है। यहाँ आपकी एक हज़ार कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है, तो हिरन तक पहुंचेगी ये सौ, कितनी? सौ कैलोरी। उसके बाद बाघ जब हिरन को खाएगा तो सौ में से नब्बे है तो एक हिरन आप ऊर्जा का उपयोग कर लेगा, लेकिन इससे आपकी दस प्रतिशत ही बाघ में पहुंचेगी, यानी कि द्वितीय उपभोक्ता। इस तरह से कम होती जाती है। फिर आपका खाद्य जाल, प्रत्येक पारिस्थितिक पारिस्थितिक तंत्र में अनेक खाद्य श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। इस प्रकार खाद्य श्रृंखला का एक जाल बन जाता है जिसे हम लोग खाद्य जाल कहते हैं। देखिए घास, जैसे आप लोग घास, चूहा, कीट, छिपकली, मेढक, सांप, सांप को बाजा बाज भी खा लेती है, मोर भी। तो घास को कौन खा रहा है? कीट, कीट मेढक, कीट को मेढक, उसके बाद मेढक को सांप। इस तरह से ये श्रृंखला, खाद्य श्रृंखला चलती रहती है। किसी पारिस्थितिक तंत्र में खाद्य श्रृंखला विभिन्न प्रकार के जीवधारियों का वह क्रम है जिसमें जीवधारी भोज्य एवं भक्षक के रूप में रूप में संबंधित रहते हैं। आहार श्रृंखलाओं के प्रकार की अगर हम लोग बात करें तो ये तीन चरणों वाली खाद्य श्रृंखला है। यह सरलतम घास के मैदान में संपन्न हो रही है आहार श्रृंखला है। इसे निम्नलिखित रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं: घास, हिरन और शेर। घास, हिरन और शेर। चार चरणों वाली खाद्य श्रृंखला, घास के मैदान में ही चार चरणों वाली आहार श्रृंखला को निम्न प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं: घास, कीट, उसके बाद मेढक, पक्षी। पांच चरणों वाली श्रृंखला की अगर हम लोग बात करें तो इसमें इसे निम्न प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं, जैसे घास हो गया, कीट, मेढक, सांप और पक्षी। खाद्य श्रृंखला की अगर हम लोग कार्यों की बात करें, इनका कार्य क्या है आखिर? खाद्य श्रृंखला ऊर्जा के स्थानांतरण को प्रदर्शित करता है या जैव घटकों की संरचना प्रदर्शित करता है या पदार्थों के स्थानांतरण को भी प्रदर्शित करता है। ऊर्जा प्रवाह, जीवमंडल में ऊर्जा का प्रवाह एक ही दिशा में होता है। जीवमंडल में ऊर्जा मुख्यतः स्रोत क्या है? सूर्य है। हरे पौधे सौर ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा के रूप में ग्रहण करके प्रकाश संश्लेषण क्रिया द्वारा रासायनिक ऊर्जा में बदलकर कार्बनिक भोज्य पदार्थों में संचित कर देते हैं। जैव जगत ऊर्जा भोजन के लिए प्रत्यक्ष या फिर परोक्ष रूप से पौधों पर निर्भर रहती है। जल चक्र, जीवधारियों के शरीर का सबसे बड़ा अंश है, लगभग आपका 80 से 90 परसेंट जल होता है, चाहे आपका कोई भी जीव हो, यानी कि जल का महत्व आप समझ सकते हैं। जीवधारी जल को वायुमंडल अथवा भूमि से प्राप्त करते हैं, क्योंकि जल जीवधारियों की संरचना के लिए आवश्यक है। पौधे जल को भूमि या फिर जलाशयों से तथा जंतु जल को सीधे ग्रहण कर अपने भोज्य पदार्थों से प्राप्त करते हैं। पौधों की पत्तियों में से बाष्पीकरण द्वारा, जीवधारियों से शोषण तथा उत्सर्जी अंगों द्वारा जल अधिकांश भाग मुक्त हो जाता है। इस प्रकार वातावरण से जीवधारी जितना जल प्राप्त करते हैं उतना वातावरण में मुक्त कर देते हैं। इस प्रकार आपका जल चक्र जो होता है निरंतर इसी तरह से चलता रहता है। कार्बन चक्र, कार्बन पदार्थों के संगठन में कार्बन चक्र कार्बन अवश्य पाया जाता है। जीवधारियों के जीवधारियों के शरीर में उपस्थित कार्बन वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड से आपको प्राप्त होता है। प्रकृति में कार्बन कार्बनिक पदार्थ जीवाश्म ईंधन के जलने अथवा ऑक्सीकृत होने के कारण कार्बन डाइऑक्साइड मुक्त होती है। पौधे सूर्य प्रकाश की ऊर्जा को ग्रहण करके वातावरण की कार्बन डाइऑक्साइड को भोज्य पदार्थ में बदल देते हैं। इस प्रकार अधिक मात्रा में आई हुई कार्बन डाइऑक्साइड पुनः कम हो जाती है। कोयला, पेट्रोल, मूंग के पहाड़, मूंगे के पहाड़ आदि सभी कार्बन चक्र की कड़ियां हैं तथा प्रकृति में जैविक क्रियाओं द्वारा निर्मित होती हैं, यानी कि बनी होती हैं। फिर आपका है नाइट्रोजन चक्र। नाइट्रोजन पौधन नाइट्रोजन पौधों एवं जंतुओं दोनों के लिए महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। नाइट्रोजन चक्र का संक्षिप्त विवरण निम्न प्रकार है। पहला, भूमि में नाइट्रोजन। भूमि में नाइट्रोजन अकार्बनिक तथा कार्बनिक यौगिकों के रूप में उपस्थित रहती है, लेकिन जीवधारी इसका प्रयोग नहीं कर सकते। नाइट्रोजन यौगिकीकरण, स्वतंत्र नाइट्रोजन से नाइट्रोजन युक्त पदार्थों के निर्माण को नाइट्रोजन यौगिकीकरण कहते हैं। यह दो प्रकार का होता है। कितने? दो प्रकार का। अजैविक, इसमें वायुमंडल की स्वतंत्र नाइट्रोजन तड़ित एवं वर्षा के जल से नाइट्रोजन एवं नाइट्रेट में परिवर्तित हो जाती है, जिन्हें पौधे अपनी जड़ों द्वारा अवशोषित कर लेते हैं। फिर दूसरा आपका जैविक, इसमें जीवाणु, ईस्ट, नीले हरे शैवाल जैसे सूक्ष्म जीव भाग लेते हैं। इस प्रकार के हरे पौधों पौधे जीवाणुओं एवं जंतुओं के बीच वातावरण में नाइट्रोजन चक्र चलता रहता है। अब चलते हैं हम लोग आगे, पर्यावरण। पर्यावरण, किसी भी जीव या जंतु समूह के चारों ओर विद्यमान परिस्थितियां जो उस जीव को प्रभावित करती हैं, इसे ही हम लोग पर्यावरण कहते हैं। आपने बचपन में इसकी परिभाषा पढ़ी होगी कि हमारी चारों ओर फैला हुआ वातावरण पर्यावरण। अतः प्रकृति के अनुशासित और संतुलित रूप को पर्यावरण कहा जाता है। स्थल, जल, वायु, मृदा आदि का वह आवरण जिससे मानव घिरा है पर्यावरण कहलाता है। यह मानव के विकास में महत्वपूर्ण प्रभाव डालता है। पर्यावरण में जीवित और अजीवित संघटकों को सम्मिलित भी किया जाता है। विश्व पर्यावरण दिवस आपका पाँच जून को और विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस ये आपका पच्चीस नवंबर को मनाया जाता है। इनसे आपके क्वेश्चन हमेशा पूछते रहते हैं, तो इन्हें आप याद रखिए। पर्यावरण के प्रति जागरूक करने के लिए इन दोनों दिवस को मनाया जाता है। ठीक है, विश्व पर्यावरण दिवस पाँच जून को, विश्व पर्यावरण संरक्षण दिवस ये आपका पच्चीस नवंबर को। प्रदूषण वायु, जल या फिर भूमि के भौतिक, रासायनिक या फिर जैविक गुणों में होने वाले अनचाहे परिवर्तन जो मनुष्य एवं अन्य जीवधारियों और उनकी जीवन परिस्थितियों और औद्योगिक प्रक्रियाओं एवं सांस्कृतिक उपलब्धियों के लिए हानिकारक हो, प्रदूषण कहलाता है। आप इसे इस तरह से ले सकते हैं कि आप किसी भी चीज़ में एक परिवर्तन का सीमित मात्रा होती है, यानी कि हद होती है। अब आप सोचें कि पेड़ काटते जाएं, औद्योगिक क्षेत्र विकसित करते जाएं, उद्योग लगाते जाएं, लगाते जाएं, तो इससे आप देख सकते हैं कि वायु भी प्रदूषण होगी, क्योंकि जो धुआं निकलेगा वायु में जाएगा। उसके बाद आप देख सकते हैं दूसरी तरह से इसे कि जहाँ जल जाएगा इसका तो जल प्रदूषण होगा। इसमें जो रासायनिक पदार्थ निकलते हैं वो जिस मिट्टी में मिलेंगे वो मिट्टी भी आपकी प्रदूषित होगी, जो हमारे लिए हानिकारक रहेगा। प्रदूषण का साधारण सा सीधा सा मतलब निकाल सकते हैं कि पर्यावरण का दूषित होना, अर्थात प्रकृति की अनुपातिक संरचना में मूलभूत परिवर्तन होना प्रदूषण है। स्वच्छ पर्यावरण प्रकृति का अनुशासित एवं संतुलित रूप है। इस अनुशासन एवं संतुलन के बिगड़ने से ही प्रदूषण उत्पन्न होता है। जीवन के तीन आधारभूत तत्व हैं, वायु, जल और भूमि। इन तीनों के बीच प्रकृति ने एक संतुलन नियम बना रखा है। मनुष्य ने सबसे जब से इस तीनों के संतुलन के नियम की अनदेखी की है, तब से हमारा पर्यावरण प्रदूषण हो रहा है। एक आप बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि जो इंसान है, अगर जो भी पर्यावरण में बदलाव देखे जा रहे हैं, जो भी आपदाएं आ रही हैं, इसके लिए मुझे लगता है कि हम लोग ही सबसे ज़्यादा जिम्मेदार हैं, क्योंकि हमारे अंदर लालच है। आप सोचते हैं कोई गाय है, कोई शेर है, कोई सांप है, कोई पक्षी है, तो ये सबका बराबर का हिस्सा है प्रकृति में। किसी एक के लिए प्रकृति नहीं है, लेकिन इसमें मनुष्य सबसे लालची होता है और इसे ये इसका कभी लालच पूरा भी नहीं होता है। इसी का कारण है कि हम लोग सब भुगत रहे हैं। वनों की अंधाधुंध कटाई, नदियों से कूड़े कचरे का बहाव, रसायनों के असंतुलित प्रयोग आदि में संयुक्त रूप से पर्यावरण की क्षति को प्रोत्साहित कर किया जाता है। पर्यावरण क्षरण, पर्यावरण में क्षरण, तीव्र औद्योगिकरण एवं विकास मान जनसंख्या ने भी सक्रिय सहयोग दिया है। व्यापक स्तर पर क्षारीय क्षरणीय प्रदूषण शीघ्र प्राकृतिक तत्वों में पुनः परिवर्तित हो जाते हैं, यथा घरेलू अवशिष्ट पदार्थ। दूसरी ओर अक्षरणीय प्रदूषक दीर्घावधि तक वातावरण में विद्यमान रहते हैं और पर्यावरण को स्थायी रूप से क्षति पहुंचाते हैं। अक्षरणीय प्रदूषक प्रमुख रूप से औद्योगिक इकाइयों, वाहनों एवं भौतिक प्रसाधनों के उपयोग से उत्पन्न होते हैं, यथा रासायनिक विषैले तत्व, धात्विक ऑक्साइड, प्लास्टिक विषैली गैसें आदि। वर्तमान में पर्यावरण में मुख्यतः पांच प्रकार के प्रदूषण दृष्टिगोचर होते हैं: जल प्रदूषण, प्रदूषण, वायु प्रदूषण, ध्वनि प्रदूषण, भूमि प्रदूषण और रेडियोधर्मी या फिर विकिरण विकिरण प्रदूषण। ये आपके पांच प्रकार के होते हैं। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग जल प्रदूषण के बारे में। जब जल में विषाक्त पदार्थों पदार्थ गिरते हैं तो जल प्रदूषित हो जाता है। इस प्रकार जल का दूषित होना ही जल प्रदूषण प्रदूषण कहलाता है। कारणों की अगर बात करें हम लोग तो निष्कासित घरेलू अपमार्जक, जलाशयों में प्रभावित मल, नदियों में प्रभावित औद्योगिक कारखानों के अपशिष्ट उत्पाद, संश्लेषित रसायन, मृत जंतुओं को जल में प्रभावित करना, ये सभी आपके कारण हैं जल प्रदूषण के। निवारण की अगर हम लोग बात करें तो वाहित जल मल, घरेलू अपमार्जक और प्रदूषित जल को शहर के निकट नदियों या फिर तालाबों में प्रभावित प्रवाहित नहीं करना चाहिए। आपने देखा होगा कानपुर के जो भी आपके कारखाने थे उन्हें हटाकर अब अन्य जगह भेजा रहा है, क्योंकि गंगा के सबसे ज़्यादा प्रदूषण होने की यही यही उद्योग थे प्रदूषण के लिए। कई बड़े नाले भी आपने देखा होगा, इलाहाबाद का सुना होगा, इस तरह के आकर इसी में गंगा में डायरेक्ट मिलते थे, उसकी भी उपचार किया जा रहा है। काफ़ी हद तक आपने देखा है कि अब साफ भी हो चुकी है।
कारखानों से निकलने वा-, निकले अपशिष्ट पदार्थों को आबादी से दूर प्रवाहित करना चाहिए। जिन तालाबों का पानी मनुष्य या फिर जानवर पीते हैं उनमें कपड़े या फिर गंदी वस्तुएं नहीं हमें धोनी चाहिए। खेत में कीटनाशक दवाओं का प्रयोग करते समय ध्यान रखना चाहिए कि उस खेत का जल पीने वाले जलाशयों में बहकर ना जाए। हमारे देश में उद्योगों अथवा कारखानों की स्थापना जल प्राप्ति की सुविधा के लिए कारण नदियों और जलाशयों के समीप ही की जाती है। यही कारण रहता है कि ये वापसी जाता है जल तो प्रदूषित हो जाता है जल। कारखानों में प्रयुक्त होने वाला रासायनिक अवशिष्ट के साथ बहकर नदियों एवं जलाशयों तक चले जाते हैं, जल को प्रदूषित कर देते हैं। कागज का उद्योग, चर्म शोधन उद्योग, खनिज उद्योग, कीटनाशक निर्माण उद्योग आदि के अवशिष्ट प्रदूषक जल का वही स्राव नदियों तथा जलाशयों जलाशयों को प्रदूषित कर देते हैं। प्रदूषण में जल में आपका पारा हो गया, सीसा, कैडमियम, जिंक, क्रोमाइट, मैग्नीज आदि का अंश होने के कारण यह मिनी माता जैसे दुर्घटना आमंत्रित यानी कि रोग पैदा करता है। जल प्रदूषण के निम्नांकित प्रमुख कारण हो, होते हैं: घरेलू अपशिष्ट पदार्थ, औद्योगिक निक्षेप, कृषि में रासायनिक प्रयोग और तापीय प्रभाव। फिर आपका वायु प्रदूषण। जब किन्हीं कारणों से वायुमंडल में विभिन्न गैसों की मात्रा और अनुपात में परिवर्तन होता है तो इसे वायु प्रदूषण कहते हैं। क्या कहते हैं? वायु प्रदूषण कहते हैं। इसके कारणों की अगर हम बात करें तो रासायनिक कारखानों में से विभिन्न प्रकार की विषैली गैसें निकलती हैं जो वायु को प्रदूषित कर देती हैं। रेलगाड़ी, मोटर गाड़ी, ट्रक इत्यादि स्वचालित वाहनों में कोला, कोयला, डीजल, पेट्रोल आदि के जलने से धुआं तथा विभिन्न प्रकार की विषैली गैसें निकलती हैं जो वातावरण को प्रदूषित कर देती हैं। आपने रेलगाड़ी देखा होगा जो कोयले से चल चला करती थी, उसमें देखा होगा कि जब चालू होती थी वो तो कितना धुआं फेंकती थी। अब तो काफ़ी हद तक आपकी Railway लाइन को विद्युतीकरण कर दिया गया है। जैवमंडल में परमाणु विस्फोट से रेडियो धर्मी पदार्थों की मात्रा बढ़ जाती है। इसके निवारण की अगर हम लोग बात करें तो कारखानों को आबादी से दूर लगाना चाहिए, औद्योगिक चिमनियों को अधिक ऊंचा लगाना चाहिए तथा फिल्टर का प्रयोग करना चाहिए। वृक्षों की कटाई पर रोक लगाना चाहिए तथा अधिक जन अधिक संख्या में वृक्ष लगाना चाहिए क्योंकि इससे वायु शुद्धिकरण होता है। उसके बाद आगे है परमाणु विस्फोटकों पर पाबंदी लगाना चाहिए तथा परमाणु संयंत्रों के कचरे का निस्तारण नियोजित तरीके की तरीके से किया जाना चाहिए। वातावरण में गैसों का संतुलन जब पर्यावरण द्वारा निर्धारित सीमाओं से अधिक परिवर्तित हो जाता है तब वायु प्रदूषण होती है। वायु में ऐसी बाह्य तत्व की उपस्थिति जो मनुष्य के स्वास्थ्य एवं कल्याण के लिए हानिकारक होती हैं, वायु प्रदूषक कहलाती हैं। वायु प्रदूषक उद्योगों की चिमनियों से निकलने वाले धुएं, मोटर गाड़ियों, कोयला एवं तेल से चलने वाली भट्टियों, पेट्रोल शोधक कारखानों, व्यापक पैमाने पर हो रहे एयर कंडीशनरों के उपयोग, रासायनिक शास्त्रों के परीक्षण आदि से उत्पन्न होते हैं। इससे वायुमंडल में carbon monoxide, nitric oxide, sulphur dioxide आदि की मात्रा बढ़ जाती है, जो वायुमंडल वायुमंडल को संतुलित स्थिति को असंतुलित स्थिति में बदल देते हैं। ये आपके प्रमुख प्रदूषणकारी तत्वों के स्वास्थ्य पर प्रभाव पड़ने वाले प्रभाव हैं। ये आपके प्रदूषणकारी तत्व हो गए, स्वास्थ्य पर अल्पकालिक प्रभाव, दीर्घकालिक प्रभाव। कार्बन मोनोऑक्साइड शरीर के तंतुओं तंतुओं तक ऑक्सीजन ले जाने की कि रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन की क्षमता घटा देती है। केंद्रीय तंत्रिका तंत्र पर प्रतिकूल प्रभाव, स्नायु दुर्बलता, दृष्टि शक्ति क्षीण होना, फुफ्फुस के कार्य में परिवर्तन होना, इसके दीर्घकालिक प्रभाव देखे जाते हैं। नाइट्रोजन के ऑक्साइड, दर्द एवं खांसी। अगर दीर्घकालिक हम लोग प्रभाव की बात करें तो श्वास संबंधी रोग, फुफ्फुस की दीवार की कोशिकाओं में परिवर्तन, सल्फर डाइऑक्साइड, दमा का आक्रमण और फुफ्फुस की कार्यक्षमता घट जाती है। धूलकण, कई रोगों से घिरने का खतरा, विषाक्तता और कैंसर। हाइड्रोकार्बन, हाइड्रोकार्बन इससे आपका कई दर्द, खांसी और आंखों में जलन, विभिन्न प्रकार के रोग होते हैं। सीसा, शरीर पर जटिल प्रतिकूल प्रक्रिया पड़ती है और दीर्घकाल की बात करें तो लीवर, किडनी को क्षति, बच्चों के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव, प्रजनन क्षमता की हानि, गर्भस्थ शिशु को क्षति भी इससे पहुंचती है, नुकसान। फिर आपने सुना होगा ओजोन परत, कई बार सुनते हैं ओजोन परत का क्षय हो रहा है। तो वायुमंडल के समताप मंडल में ओजोन ओ थ्री गैस गैस की परत के रूप में पाई जाती है। एक बात आप लोग हमेशा याद रखिए कि एक भी कई बार क्वेश्चन बन चुका है, क्या पूछ लेता है, ओजोन परत किस वायुमंडल की किस परत में पाई जाती है? ये आपकी समताप मंडल में पाई जाती है। ओजोन परत की अल्पता या फिर अवक्षय चिंताजनक अंतर्राष्ट्रीय समस्या है। ओजोन परत हानिकारक सौर विकिरण से हमारी सुरक्षा प्रदान करती है। ओजोन परत की अल्पता से निम्नलिखित समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। क्या क्या? सौर की पराबैंगनी किरणें पराबैंगनी किरणें धरातल पर सीधे पहुंचकर मृदा सतह के तापमान में वृद्धि करेंगी। इससे आपका त्वचा कैंसर और अंधेपन का प्रकोप बढ़ जाएगा। समताप मंडल का तापमान अव्यवस्थित हो, हो जाएगा। जलवायु में परिवर्तन होंगे, जैव भू रासायनिक चक्र प्रभावित होंगे। ओजोन अल्पता में क्षोभ मंडल में हाइड्रोजन परऑक्साइड की मात्रा में भी वृद्धि देखने को मिलेगी।
इससे अम्लीय वर्षा एवं धूम कोहरे का भी निर्माण होगा। ये भी आपका कई बार पूछ लेता है, क्योटो सम्मेलन में सल्फेट कणों विशेष रूप से sulphur sulphur hexafluoride S F six की प्रमुख हरित गृह गैस के रूप में पहचान की गई। वैज्ञानिकों ने trifluoro methyl sulphur penta fluoride नामक एक और हरित गैस हरित गृह गैस की वायुमंडल में उपस्थिति का पता लगाया था। जलवाष्प भी हरित गैस गैस है। जलवाष्प भी हरित गृह गैस है, किंतु जलवाष्प तथा ओजोन पर अंकुश लगाना ना तो संभव है ना ही आवश्यक है। प्रारंभ की तीन गैसें कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रिक ऑक्साइड। ओजोन एवं जलवाष्प प्रकृति निर्मित तथा हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, परफ्लोरोकार्बन, सल्फर हेक्साफ्लोरोफ्लोराइड एवं ट्राईफ्लोरोमेथाइल मेथाइल सल्फर पेंटाफ्लोराइड मानव निर्मित गैसें हैं। ये आपकी सभी क्या है, मानव निर्मित गैसें हैं। उसके बाद है आपका मृदा प्रदूषण, यानी कि मिट्टी में प्रदूषण। मृदा प्रदूषण मृदा में विभिन्न प्रकार के लवण, खनिज तत्व, कार्बनिक पदार्थ, गैस एवं मृदा जल एक निश्चित मात्रा में अनु मात्रा एवं अनुपात में होते हैं। मृदा में इन पदार्थों की मात्रा एवं अनुपात में किन्हीं कारणों से उत्पन्न अवांछनीय अवांछनीय परिवर्तन मृदा प्रदूषण कहलाते हैं आपके। इसके अगर हम लोग कारणों को देखें तो काफ़ी मात्रा में ठोस अपशिष्ट पदार्थ जैसे पैकिंग का व्यर्थ सामान, प्रयोग किए गए कोयले की राख, धातु, प्लास्टिक, चीनी, मिट्टी के टूटे बर्तन, कांच इत्यादि में प्रदूषणकारी पदार्थ, खानों खदानों आदि की मृदा में प्रदूषण प्रदूषक पदार्थ जैसे कैडमियम, जस्ता, सीसा, तांबा एवं निकल आदि पाए जाते हैं। अनेक उद्योगों जैसे लुगदी तथा कागज मिल, तेल शोधक कारखाने, ऊर्जा तथा ताप संयंत्र, प्लास्टिक तथा रबर संयंत्र आदि मृदा प्रदूषण के प्रमुख स्रोत हैं। कृषि में प्रयुक्त रासायनिक उर्वरकों, कीटाणुनाशी, कवकनाशी, कीटनाशी आदि पदार्थों के अत्यधिक प्रयोग से भी आपकी मृदा यानी कि मिट्टी में प्रदूषण होता है। फिर निवारण की अगर इसके सही करने की बात करें तो कीटनाशक पदार्थों का प्रयोग उचित एवं निर्धारित मात्रा में करना चाहिए। मृत जंतुओं के जो मरे हुए जानवर होते हैं, इनके शरीर तथा कूड़ा को शहर से दूर मिट्टी के अंदर दबा देना चाहिए। रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग निश्चित मात्रा में करना चाहिए आपको। अवशिष्ट पदार्थों का पुनर्चक्रीकरण करके उन्हें उपयोगी पदार्थों में बदलना चाहिए। जनसंख्या वृद्धि के अनुरूप कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए रासायनिक खादों और कीटनाशकों, खरपतवार नाशकों आदि का प्रयोग जल प्रदूषण के साथ साथ भूमि प्रदूषण में भी तीव्र गति से वृद्धि कर रहा है। वस्तु वस्तुतः जल प्रदूषण के कारण ही भूमि प्रदूषण भी बढ़ता है।
भूमि प्रदूषण के कारणों के आधार पर भूमि प्रदूषण को तीन श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है। औद्योगिक अपशिष्ट प्रभावित, घरेलू अपशिष्ट प्रभावित और मृदा अपरदन या फिर मृदा प्रदूषण। फिर उसके बाद है आपका ध्वनि प्रदूषण। शांत वातावरण में अशांति, बाधा, क्षुब्धता और घबराहट उत्पन्न होने को हम लोग ध्वनि प्रदूषण कहते हैं। इसे आप लोगों ने कई बार देखा होगा कि जब आपको कोई गाना पसंद हो, आपको पसंद है तो आप सुन रहे होंगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। जब आपका मन ना हो और कोई बजा रहा हो तो आपका दिमाग खिसक जाता है, तो आपके लिए वो ध्वनि प्रदूषण करने लगता है, यानी कि आपके लिए ध्वनि प्रदूषण हो गया है। ध्वनि प्रदूषण भौतिक एवं मानसिक स्वास्थ्य को प्रभावित करता है। ध्वनि प्रतिदर्श, क्षेत्रीय कोड, क्षेत्र की श्रेणी, दिवस काल तीव्रता और रात्रि के समय तीव्रता। ये औद्योगिक क्षेत्र में ये दिवस मतलब दिन में ये आपका पचहत्तर डेसिमल और रात्रि काल में सत्तर डेसिमल होती है। वाणिज्यिक क्षेत्र की बात करें तो पैंसठ डेसिमल और पचपन डेसिमल रात्रि के समय है, ये आपके दिन के समय है। आवासीय क्षेत्र में आपका पचपन डेसिमल और पैंतालीस डेसिमल, शांतिपूर्ण क्षेत्र में पचास डेसिमल और चालीस डेसिमल। याद रखिए ध्वनि को मापने का एक डेसिबल यंत्र होता है। भारत में ध्वनि प्रदूषण के नियंत्रण के विधिक प्रावधान की बात करें तो भारतीय दंड संहिता 1860 धारा दो सौ अड़सठ यह धारा बताती है कि लोक उपताप क्या है। उपताप वास्तव में ऐसे दुष्टतापूर्ण कार्यों को कहते हैं जिससे किसी को असुविधा हो, शांति भंग हो, क्रोध आए, चोट लगे या फिर खतरा हो। उप का अर्थ होता है छोटा या कम, ताप का अर्थ होता है गर्म यानी क्रोध, अर्थात बेकार जिसके द्वारा थोड़ा क्रोध आए। अतः उपताप में ध्वनि प्रदूषण के अलावा भी बहुत से कृत्य शामिल हैं। फिर धारा 290, इसमें उपताप के लिए दंड की सीमा निर्धारित की गई है। धारा दो सौ इक्यानवे, इसमें मनाही के बावजूद उपताप को जारी रखने पर दंड की सीमा का निर्धारण किया गया है। फिर आया आपका वाहन वाहन अधिनियम 1988, गाड़ी के हॉर्न ध्वनि शामक का सही हालत में ना होना, बी आई एस के मानकों से अधिक ध्वनि करना आपत्तिजनक और दंडनीय अपराध है। फिर आता है आपका पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986, ध्वनि प्रदूषण पर सरकार को नियंत्रण की शक्ति देता है तथा ध्वनि प्रदूषण को एक दंडनीय अपराध भी बनाता है। रेडियो रेडियोधर्मी प्रदूषण, एक्सरे रेडियम की खोज के बाद से मनुष्य विकिरणीय प्रभाव से बहुत ज़्यादा कुप्रभावित हो रहा है। एक्सरे के अधिक प्रयोग से मनुष्य के शरीर में कैंसर और अल्सर हो जाता है। रक्त कोशिका एवं अस्थि मज्जा में भी इस किरणों को अवांछित परिवर्तन हो जाते हैं। जीवित कोशिकाएं भी विकिरण को नष्ट हो जाती हैं।
संकटपन्न वन्यजीव की बात करें तो स्तनपायी, हुलक हुलक गेहवन, भारतीय कपिल, नीलगिरी, सिंह पूंछ का बंदर, छोटा पूंछ का बंद बंदर, भारतीय पेंगोलिन, गीदड़, लाल लोमड़ी, भारतीय लोमड़ी, जंगली कुत्ता, हिमालयी भूरा भालू, लाल पांडा, मालावरी मालावारी वारी बिलाव, बाघ, भारतीय सिंह, तेंदुआ, भारतीय एक सींग वाला गेंडा, एशियाई दो सींग का गेंडा गेंडा, जंगली गधा, दलदली हिरन, एल्पाइन कस्तूरी हिरन, वन कस्तूरी हिरन, जंगली याक, भारतीय बिसन, आसमी खरगोश, उड़न गिलहरी, गंगे डॉल्फिन, बलीन हिल्स, पेंगोलिन लियन, मनुष्य, ससक, सी, छछूंदर। याद रखिए आपकी बदलते रहते हैं, करंट से जुड़े रहिए। पक्षी की अगर बात करें तो गिरिज हो गया हंस, गुलाबी कलगी वाला वाली बतख, श्वेत पंखीय बतख, म्यूट स्वान, गरुड़ एवं बाज, भारतीय मोर, सारस, भारतीय पंचरा, निको निकोबार कबूतर, हॉर्नबिल, स्वंजन चिड़िया। सरीसृप की बात करें तो जैसे घड़ियाल, गोए, भारतीय पाय पायथान, भारतीय अंडा खाने वाला सरप, हरा कछुआ, समुद्री कछुआ, कछुआ, एस्चुरी मगरमच्छ, दलदली मगरमच्छ, अजगर, ये सभी शामिल हैं। प्रदूषण नियंत्रण के लिए अंतर्राष्ट्रीय प्रयास की बात करें हम लोग तो पृथ्वी जोहान्सबर्ग शिखर सम्मेलन, सतत विकास के पक्ष में राजनीतिक प्रतिबद्धता और इसके लिए वास्तविक कदम उठाए जाने की उम्मीदों के साथ 26 अगस्त से 4 सितंबर सितंबर 2002 तक जोहान्सबर्ग दक्षिण अफ्रीका में पृथ्वी सम्मेलन सेकंड का आयोजन, पृथ्वी सम्मेलन द्वितीय का आयोजन हुआ। इस सम्मेलन में एक मत से गरीबी और पर्यावरण पर जारी कार्य योजना को मंजूरी दे दी गई थी। प्रदूषण से संबंधित अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड एवं अन्य हानिकारक गैसों के उत्सर्जन एवं उनके प्रभाव पिछली शताब्दी से ही चर्चा में बने हुए हैं। उन्नीस सौ बहत्तर में स्टॉकहोम पर्यावरण सम्मेलन में इस तथ्य पर विचार किया गया था। इसके पश्चात उन्नीस सौ बानवे के रियो पृथ्वी सम्मेलन में जारी एजेंडा 21 एजेंडा 21 में प्रदूषण को एक महत्वपूर्ण विषय के रूप में भी सम्मिलित किया गया था।
उन्नीस सौ बानवे में फिर प्रदूषित गैसों के उत्सर्जन से होने वाले जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए एक समझौता किया गया, जिसके अनुसार औद्योगिक देशों को हरित ग्रहों गृह गैसों का उत्सर्जन वर्ष 2000 तक 1990 के स्तर तक कम करने का था। ग्लोबल एनवायरमेंटल फैक्ट्री GEF के अंतर्गत विकासशील देशों में चलने वाली पर्यावरण परियोजनाओं के लिए एक बहुपक्षीय कोष का निर्माण करना था इसमें, किंतु ये दोनों कार्य बाध्यकारी नहीं थे। और इसमें आपने देखा होगा कि अमेरिका इस तरह के प्रावधानों से पीछे हट जाता है, ठीक है। जब से डोनाल्ड ट्रंप साहब आए हुए हैं, ये हर समझौता को इनकी नज़र में कुछ भी नहीं है, ठीक है। इस समझौते पर तृतीय सम्मेलन आपका उन्नीस सौ संतानवे में क्योटो में आयोजित हुआ, जिसके अंतर्गत क्योटो प्रोटोकॉल की घोषणा की गई। इस प्रोटोकॉल में ग्रीन हाउस प्रभाव के लिए छह गैसों, इसमें कौन कौन सी शामिल है? Carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrochloride आदि शामिल को उत्तरदायी माना गया। इस समझौते को बाध्य बनाते हुए यह भी सुनिश्चित किया गया कि ग्रीन हाउस गैसों की कटौती की तीव्रता में यूरोपीय संघ आठ प्रतिशत, अमेरिका सात प्रतिशत और जापान आपका छः प्रतिशत की कटौती करेगा। मार्च सन मार्च 2001 में क्योटो प्रोटोकॉल को उस समय आघात पहुंचा जब इस विषय पर अमेरिका ने अपना असहयोग प्रदर्शित किया। 10 नवंबर सन 2001 में मराकश में जब एक सौ पैंसठ देशों ने क्योटो प्रोटोकॉल को मंजूरी दी थी, तब उस समय अमेरिका ने इसे अस्वीकार कर दिया था। इसमें जानने वाले कुछ बिंदु हैं महत्वपूर्ण। क्योटो सम्मेलन में सल्फेट कणों, विशेष रूप से सल्फर हेक्साफ्लोराइड SF6 की प्रमुख हरित गैस के रूप में पहचान की गई। वैज्ञानिकों ने ट्राईफ्लोरो मेथाइल सल्फर पेंटाफ्लोराइड यानी कि S F five C F three नामक एक और हरित गृह गैस को की वायुमंडल में उपस्थिति का पता लगाया था। जलवायु जलवाष्प की भी आपकी हरित गैस है, किंतु जलवाष्प तथा ओजोन पर अंकुश लगाना ना तो संभव है और ना ही आवश्यक है। प्रारंभ की तीन गैसों की बात करें तो कार्बन डाइऑक्साइड, मीथेन और नाइट्रस ऑक्साइड और छठे नंबर की ओजोन एवं जलवाष्प प्रकृति निर्मित तथा हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन, परफ्लोरोकार्बन, सल्फर हेक्साफ्लोराइड एवं ट्राइफ्लोरोमेथाइल सल्फर पेंटाफ्लोराइड मानव निर्मित ये सभी गैसें हैं। विश्व में सबसे प्रदूषित दमघुट्टू शहर की बात करें, दिल्ली भारत का, काहिमा मिस्र का, बीजिंग चीन का, सैंटियागो चिली का, मैक्सिको सिटी मैक्सिको। ये बदलते रहते हैं। विश्व में सबसे पांच सबसे प्रदूषित मुक्त शहर की बात करें तो Switzerland, Luxembourg, Australia, Singapore, check Republic. आपने देखा होगा कि पिछली बार ऑस्ट्रेलिया का पूरा चुनाव इसी पर संबंधित था पूरा, ठीक है।
ओजोन क्षरण के, ओजोन का क्षरण करने वाले रसायनों की बात करें तो इसमें रसायन हो गए, प्रयुक्त हो गए और वैकल्पिक प्रयोग की बात की जा रही है। जैसे C F C C F C twelve वायु विलयन में एरोसॉल के रूप में प्रयुक्त होते हैं। इसमें आपको हाइड्रोकार्बन हो गया, मेथाइल द्रव संपीड़ित गैसें A C C O two, N two O, N two वायु, S C F C twenty two यांत्रिक दाब इत्यादि को। सी एफ सी ट्वेल्व एपीसी को यानी कि रेफ्रिजरेशन में भी शामिल किया जाता है। हाइड्रोकार्बन एच एफ सी एक सौ चौंतीस, एच एफ सी एक सौ बावन ए घरेलू प्रयोग में प्रयोग होती है। एच एफ सी ट्वेंटी टू वाणिज्यिक प्रयोग हेतु अमोनिया। फिर आपकी सी एफ सी इलेवन फॉर्म के रूप में इसका उपयोग होता है। एस सी एफ सी एक सौ तेईस, एच सी एफ सी एक सौ चौबीस, सी एफ सी बारह, सी एफ सी एक सौ तेरह, सी एफ सी एक सौ चौदह, एस सी एफ सी एक सौ इकतालीस बी, एस सी एफ सी एक सौ बयालीस बी, एक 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 ट्रीक्लोरोथेलाइन T C A methyl chloro carbon tetra C F C ये विलायकों में साल्वेंट, हाइड्रोकार्बन क्लोरिनेटेड विलायक एस सी एफ सी दो सौ पच्चीस जल से सफाई इसमें प्रयोग होता है। हेलोजन हो गई एक हज़ार दो सौ ग्यारह छोटे अग्निशामकों में उपयोग होती है। हेलोन के स्थान पर प्रयुक्त किए जा सकने वाले रसायन जैसे F C three, H F C दो सौ सत्ताईस, एच एफ सी तेईस, एच एफ सी एक सौ पच्चीस, एच एफ सी मिश्रित ए, एच एफ सी में सी बाईस बी एक, एच एफ सी एक सौ उनतीस निष्क्रिय गैसें समूह जैसे आई जी पाँच सौ इकतालीस, आई जी पचपन, जल छिड़काव, जल धुंध तकनीक, कार्बन डाइऑक्साइड आदि। ये आपकी कुछ समस्याएं हैं, उनके प्रभाव की बात की जा रही है। समस्याएं हो गई, कारण प्रभाव। वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती सांद्रता जीवाश्म ईंधनों का अत्यधिक प्रभाव के कारण ये हो रहा है। वायुमंडल के औसत तापमान में बढ़ोतरी इसके कारण देखी जा रही है। ग्रीन हाउस प्रभाव और वायुमंडल के तापमान में बढ़ोतरी, कार्बन डाइऑक्साइड और मीथेन और नाइट्रोजन के ऑक्साइड की वायुमंडल में बढ़ती सांद्रता, इसका प्रभाव देखते हैं। औसत समुद्र तल में वृद्धि के कारण सागरीय तटीय शहरों के डूबने का खतरा, जलवायु में परिवर्तन।
वायुमंडल की ऊपरी परत में स्थित ओजोन परत है, इसका विघटन, सीएफसी के रसायनों का प्रयोग, सूर्य की धूप के साथ पराबैंगनी किरणों की पृथ्वी तक आने के कारण चरम कैंसर की घटनाओं में वृद्धि देखी जा रही है। अम्लीय वर्षा, जीवाश्म ईंधनों का अत्यधिक प्रयोग, कृषि वन संपदा, प्राचीन इमारतें, इमारतों, मृदा और जलीय संसाधनों पर बुरे प्रभाव। फिर आपका समुद्री प्रदूषण, समस्त मानवीय क्रियाएं, जलपोतों से तेल का रिसाव और जलपोतों की दुर्घटना, समुद्री जैविक संपदा का विकास इससे बाधित होता है। जल प्रदूषण, समस्त मानवीय क्रियाएं, बढ़ती शहरीकरण, उद्योगों का कचरा, जलीय स्रोतों, सतही एवं भूजल के अत्यधिक दोहन के कारण नदी में कम पानी का बहाव और वनों की कटाई से भूजल में कमी। इसका क्या प्रभाव पड़ता है? दूषित पानी में से होने वाले अनेक रोग, जैविक संपदा का नाश और तथा उपयोग जल की कमी भी देखी जाती है। वायु प्रदूषण, इसमें वायु का वाहनों का उत्सर्जन और जीवाश्म का जीवाश्म ईंधनों का अत्यधिक प्रयोग और तमाम औद्योगिक उत्सर्जन, शुद्ध हवा का अभाव और बीमारियाँ देखने को मिलेंगी। ध्वनि प्रदूषण, सभी प्रकार के शोर, बहरापन, किसी कार्य में मन केंद्रित नहीं कर पाना, ये सभी इसके प्रभाव। मृदा प्रदूषण, कीटनाशकों और रासायनिक उर्वरकों का अत्यधिक प्रयोग और विभिन्न प्रकार के कचरों का भूमि में संचय, भूजल का प्रदूषित होना और भूमि का की जैविक संपदा का ह्रास। जैव विविधता क्या है? जैव विविधता, जैव विविधता में कमी, इसमें क्या देखते हैं आप लोग? समस्त मानवीय क्रियाओं और विभिन्न प्रकार के प्रदूषण, जैव संसाधनों में कमी और विलुप्तीकरण, इसका प्रभाव देखा जाता है। तो ये थी आपकी पारिस्थितिकी, पर्यावरण और प्रदूषण। आगे हम लोग बात करेंगे विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी के बारे में, ठीक है, बहुत ही महत्वपूर्ण रहता है, इससे भी आपके क्वेश्चंस बनते रहते हैं, ठीक है।